दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक हिमांशु और आप देख रहे हैं Teaching Wallah। दोस्तों बिहार शिक्षक भर्ती या आप लोग किसी भी एग्जाम के लिए अगर अप्लाई करते हैं पूरे देश में, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि CTET पेपर वन में जो पास बीएड कैंडिडेट हैं उनका रिजल्ट जो है वो अमान्य कर दिया गया है। कुछ अपडेट आई है बिहार से ही, लेकिन जो ये चीज़ है क्योंकि डिजी लॉकर की बात है और CTET की बात है तो ये पूरे देश के लिए अप्लीकेबल होगी और सबका धीरे धीरे ये प्रॉब्लम हो रहा है। आप भी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। यहाँ पर अगर आप देखते हैं तो खबर क्या है भी देख लीजिए। साल 2022 में जो CTET देने वाले अभ्यर्थी थे उनका रिजल्ट अब अमान्य दिखा रहा है। ठीक है, पेपर एक की परीक्षा इन्होंने बीएड के आधार पर दी थी। ऐसे एक नहीं बल्कि मतलब एक जिले की बात है, मुजफ्फरपुर की कहानी आई है, तो वहाँ पर बहुत सैकड़ों अभ्यर्थी हैं और बीएड पर CTET पेपर वन पास करने वाले अभ्यर्थी का रिजल्ट यहाँ पे अमान्य हो रहा है। तो 22 में 2022 जो अभी 2022-23 में एग्जाम हुआ था, तो 2022-23 में CTET देने वाले अभ्यर्थी का डिजी लॉकर पर रिजल्ट अमान्य दिखा रहा है। यही नहीं, धीरे धीरे इससे पहले के अभ्यर्थियों का रिजल्ट भी अब अमान्य होने लगा है। मतलब जो पहले आपका जैसे कि 2021 में या पहले, अभी सबका नहीं हुआ है, होना शुरू हुआ है, कुछ लोगों का हुआ है, तो देख लीजिए, है ना। इसको लेकर अभ्यर्थियों का आक्रोश फूट पड़ा है और इससे पहले इस डिग्री के जो है छठ पर छठे चरण की बहाली में भी अभ्यर्थी बहाल हो चुके हैं। बिहार में जो इससे पहले छठा चरण हुआ है उसमें भी अभ्यर्थी उसमें बहाल हो चुके हैं। तो अब उन अभ्यर्थियों की परेशानी यह है कि अगर अभी का रिजल्ट अमान्य दिखता रहा तो जो इस डिग्री पर शिक्षक नियुक्त हुए उनके साथ क्या होगा। आप समझ रहे हैं ना, आपका CTET में डिजी लॉकर में ही अगर इनवैलिड आ गया तो क्या होगा फिर। यही नहीं, 20 अगस्त को होने वाले CTET को लेकर भी असमंजस की स्थिति अभ्यर्थियों में बनी हुई है कि उन्हें परीक्षा में शामिल कराया जाएगा कि नहीं। हालांकि ऐसे CTET की तरफ से नोटिस नहीं आया है कि देना है कि नहीं, लेकिन CTET तो ऐसे भी जॉब देता नहीं है तो उसको कोई खास शायद फर्क पड़ता नहीं है। फॉर्म भराया भरा ही गया है, लेकिन जब सर्टिफिकेट फॉर्म दिया, सर्टिफिकेट आया, वही अनुमान्य हो गया, तो आगे का क्या ही कह सकते हैं। तो CTET में शामिल होने को बड़ी संख्या में बीएड डिग्री धारकियों ने भरा हुआ है। तो अभी भी जो है बहुत सारे बच्चे, चूँकि पहले भी शामिल कराया गया था, तो प्राइमरी के लिए यहाँ पर जो है बहुत सारे बच्चों ने, अभ्यर्थियों ने अप्लाई किया है, है ना, और वहाँ पर फॉर्म भरा है। तो अगर मान्यता ही नहीं तो फिर फॉर्म ही क्यों भरा गया, तो उस समय तो पता ही नहीं था। बाय the way, जब पास करने वाले का रिजल्ट अब अमान्य किया जा रहा है तो हमारी परीक्षा कैसे ली जाएगी। तो ये क्वेश्चन तो है ना कि जो 2022-23 में पास कर लिया, 21-22 में कर लिया, वो उनका अगर अमान्य होना शुरू हो गया, किस बेसिस पर पहले किसका हो रहा है वो पता नहीं, लेकिन कुछ लोगों का अगर शुरू हो गया है तो अब यहाँ पर क्यों है, क्योंकि समय और पैसा दोनों ही बर्बाद है। तो यहाँ पर जो है ये बहुत सारे बच्चे लिख रहे हैं कि पास कर गए और अब नौकरी के लिए प्रयासरत थे, मगर अब हमारे रिजल्ट को ही अमान्य किया जा रहा है। तो हम में से कई ऐसे हैं जिनकी उम्र सीमा खत्म हो रही है। ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है दोस्तों। हमारे भी रिलेटिव्स फैमिली में बहुत सारे ऐसे लोग हैं, अब एज ख़त्म हो रही है तो वहाँ पे दिक्कत हो जा रही है, है ना, और हमारे भविष्य को बर्बाद करने की जिम्मेवारी कौन लेगा। तो ये देखिए, ये एक बहुत बड़ी खबर है। डिजी लॉकर पे हालांकि सबको अभी ये परिवर्तन दिख नहीं रहा होगा, कुछ लोगों को दिखा है और ये आपको न्यूज़ निकल कर आई है। आप भी कमेंट में यहाँ पर बता सकते हैं अगर आपका सर्टिफिकेट रिलीज हुआ है तो वो क्या हुआ, वो अभी इनवैलिड दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है। हालांकि बिहार की ये खबर है और बिहार में अभी तक बिहार के जो बीपीएससी के चेयरमैन हैं वो यही कह रहे हैं कि परीक्षा से इसको जो है कोई लेना देना नहीं है, परीक्षा तो होगी ही, लेकिन उसके बाद क्या होगा इस बारे में कोई बात नहीं कर रहे हैं। तो ये एक बड़ी चीज़ है। लेकिन दोस्तों इसमें आप लोग भी कमेंट करके बताइए अगर आप में से किसी के पास रिजल्ट है तो। धीरे धीरे ये चीज़ें होनी शुरू हुई है और ज़रूरी नहीं है कि एक बार में हो जाए या क्या किस बेसिस पर हो रही है उस पर कोई नोटिस भी CTET को भी जारी करना चाहिए। तो बाकी अगर कुछ और भी अपडेट आता है तो हम लोग आपको बताएंगे। और तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Thank you very much, bye bye, जय हिंद।